नहीं जबानों क्या मेरिट के आधार पर नोकरी मिलनी चाहिए नहीं मिलनी चाहिए आपकी ताकत के हिसाब चाहिए आपको काम मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए अगर आप होनहार है तो आपके नोकरी का आपको हक हक नहीं है लेकिन रोका कैसे जाता है जब आप परिक्षाएं पांस करते हैं अच्छे मार्क लाते हैं फिन नोकरी के लिए एक्जाम देते हैं उसमें भी अच्छे मार्क लाते हैं तौपर होते हैं लेकिन बाद में इंटर्यू की चिठी आती है इंटर्यू आता है आता है नहीं इंटर्यू और जब इंटर्यू आता है तो बेटा खुशी से समाता नहीं है मा को कहता है मा इंटर्यू आ गया मैंने परिक्षा पांस कर ली अम नोकरी लगेगी मा अनुभवी है कहती है बेटा देखो किसी की पहचानत है क्या कोई जानने वाला मिल जाए तो देखो देखो ये कोई नेता मिल जाए तो देखो वे बेचारा इंटर्यू के पहले कोई पहचान वाले को तराता है सिफारिश करने के लिए तलाता है तो कोई बिचोली आ जाता है कहता है नोकरी चाहिए तो दो लाख दीजिए नोकरी चाहिए तो पांच लाख दीजिए वो गरीम मा कहती है बेटा ये तेरे बाप ने मेरे लिए जमीन छोड़ी है ये जमीन गिरी भी रख दो लेकिन पैसे दे करके एक बार नोकरी ले लो बैटा और इंटर्यू में कैसा चल रहा है भाईयो तीन बाबू बैठे हैं एक दर्वाजे से नौजवान अंदर आता है 30 सेकंड जादा नहीं 30 सेकंड वो तिन लोग उसको देखते हैं वो तिन लोगों को देखता है वो उसको पूछ लेते हैं नाम क्या कहां चाहे हो और दूसरे दर्वाजे से निकल जाता है यह है इंटर्यू मुझे बताईए भाई दुनिया में ऐसा कोई विज्ञान निकला है क्या कि 30 सेकंड में पता चल जाए कि भाई कैसा है कैसा नहीं है पता चल जाय है को विज्ञान है क्या यह बेहिमानी है यह इंटर्यू नाम का जूट चल रहा है यह लोगों को उनके हक को छिनने का शड़ी अंत्रक नहीं है हमने इंदिन नहीं किया दिल्ली में आपने मुझे प्रधान मंत्री बनाया हमने इंदिन नहीं किया कि बर्ग तीन और चार सरकार में सबसे ज़्यादा नोकरी करने वाले लोग बर्ग तीन और चार के होते हैं हमने नेड़े किया अब वर्ग तीन और चार में कोई इंटर्यू नहीं लिया जाएगा हर किसी के मार्क्स कॉम्पूटर में डाल दिये जाएगे और कॉम्पूटर ही ताय करेगा कि पहले 100 कौन है पहले 200 कौन है पहले 500 कौन है और कॉम्पूटर से उसके घर आडर चला जाएगा कोई बिछोलिया नहीं रहेगा कोई जाती नहीं रहेगी कोई बेदारिक्री सरकार है इमान्दारों के लिए